दिल्ली में कोरोना के कहर के बीच लॉकडाउन का खौफ, घर लौटने को मजबूर हजारों मजदूर। दिल्ली में कोरोना के चलते एक हफ्ते का लगा लॉकडाउन। मजदूरों के पलायन पर बोले कांग्रेस नेता राहुल गांधी, प्रवासी मजदूर फिर कर रहे पलायन, उनके खाते में रुपए डाले केंद्र सरकार। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के लेकर ICSE board ने रद्द की 10वीं क्लास की परीक्षा, 12वीं के एग्जाम होंगे ऑफलाइन। देश भर में बेकाबू हुआ कोरोना, देश में रिकॉर्ड 2,59,170 नए मामले, 1761 मरीजों की मौत, लगातार मरीजों की संख्या में इजाफा। नमस्कार, आप देख रहे हैं ANB News, स्वागत है आपका इस बुलेटिन में और मैं हूं आपके साथ योगेश पांडे। कोरोना वायरस की जारी बेकाबू रफ्तार ने देश में एक बार फिर पिछले साल जैसे हालात बना दिए हैं। हर रोज 2.5 लाख के करीब नए केस सामने आ रहे हैं, जिसकी वजह से अस्पतालों में बेड्स की कमी है, ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, कहीं टेस्ट नहीं हो रहे हैं। और इस महासंकट की रफ्तार को रोकने के लिए कई राज्य सरकारों ने अपने यहां लॉकडाउन समेत कई पाबंदियां लगा दी हैं। 2021 की इस तालाबंदी ने फिर सड़कों पर उसी नज़ारे को फिर से जिंदा कर दिया है, जहां लाखों की संख्या में मजदूर घर वापसी के लिए निकल पड़े हैं। और दिल्ली हो या राजस्थान या फिर गुजरात और महाराष्ट्र, हर तरफ से एक ही तरह की तस्वीरें सामने आ रही हैं, जहां हजारों की संख्या में मजदूरों की भीड़ अपने घर वापस जाने को बेकरार है। देश की राजधानी दिल्ली में कोरोना के संकट के कारण एक हफ्ते का लॉकडाउन लगा दिया गया है। दिल्ली के सीएम केजरीवाल ने बीते दिन इसका ऐलान किया और उनके इस ऐलान के तुरंत बाद ही आनंद विहार बस अड्डे, दिल्ली के रेलवे स्टेशन पर भीड़ जुटनी शुरू हो गई। दोपहर से लेकर देर रात तक हजारों की संख्या में मजदूर घर वापसी को तैयार थे। मजदूरों की एक ही शिकायत है कि काफी मुश्किल से काम शुरू हो पाया था, लेकिन फिर लॉकडाउन लग गया है। ऐसे में पिछली बार की तरह ये लॉकडाउन फिर से बढ़ाया जाए, इसलिए वक्त रहते ही घर जाना सही होगा। बता दें कि अरविंद केजरीवाल ने अपने ऐलान के साथ मजदूरों से अपील भी की थी कि वो घर न जाएं और ये सिर्फ छोटा ही लॉकडाउन है।
तो कोरोना वायरस की बेकाबू रफ्तार को देखते हुए प्रवासी मजदूर एक बार फिर से अपने अपने घरों को पलायन करने पर मजबूर हो रहे हैं। तस्वीर एक जैसी ही आ रही है, वो चाहे महाराष्ट्र का जिक्र करें, चाहे गुजरात का जिक्र करें, दिल्ली का जिक्र करें, तमाम सारे राज्यों से एक ही जैसे तस्वीरें सामने आ रही हैं। बस स्टॉप पर, रेलवे स्टेशनों पर भीड़ लगा है। प्रवासी मजदूर अपने अपने घर जाने के लिए बेकरार हैं और लाइन लगाकर लगातार अब उनको इसी बात का खतरा है कि कहीं इस मिनी लॉकडाउन को कहीं आगे ना बढ़ा दिया जाए। और ये आपको सीधे लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं जो कि पैदल अपने अपने घरों को निकल चुके हैं लोग।
भर के आए कैसे छत पे?
नहीं, अंदर अंदर बैठ गई गैलरी में।
क्या वजह है वहां से आ गए?
लॉकडाउन की वजह से पिछली बार फंस गए थे, इस बार महीने का पहले ही निकल लेते हैं।
वहाँ करते क्या थे आप लोग?
ये गाड़ी कटाई काम करते थे हम।
कब चले थे?
कल चले थे हम।
कुछ खाया पिया?
क्या चीज?
कुछ खाया पिया?
नहीं।
कुछ खाया पिया नहीं सर, भूखे पड़े हैं। जितने बंदे हमारे साथ के सारे भूखे पड़े हैं, कोई खाना नहीं, कोई पीना नहीं। छत पे आ रहा, कोई छत पे आया, कोई लेट गया, कैसे आया, एक पैर से आया। किराया भी इतना महंगा, जेब में पैसे भी नहीं बचे। अब हमें लाना है उन्नाव।
बेटा कैसे कैसे आप लोग आए वहां से?
बता दो।
तो देखिए अपने लाइव तस्वीरें हैं ये जो कि सीधे आपको दिखा रहे हैं आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। लोग अपने अपने घरों को निकल गए हैं और किस तरीके से ये बता रहे हैं कि वो कल से निकल चुके हैं और वो अपने अपने घरों को जा रहे हैं। कुछ खाने पीने की इनकी व्यवस्था नहीं है, पैदल चलने को मजबूर हैं। और ये तस्वीरें एक बार फिर से जिंदा कर देती हूँ उन यादों को जो एक बार पहले फर्स्ट फेज का लॉकडाउन लगाया गया था, देशव्यापी लॉकडाउन लगा हुआ था, उस दौरान किस तरीके से मार्मिक तस्वीरें सामने आई थी और वही याद एक बार फिर से इन तस्वीरों के जरिए साझा हो रही हैं। क्योंकि जिस तरीके से मिनी लॉकडाउन लगाने का फैसला किया गया है दिल्ली जैसे तमाम सारे राज्यों में, वहां से लोग पलायन करने को इसलिए मजबूर हैं क्योंकि उन्हें खतरा है कि कहीं ये लॉकडाउन आगे भी न बढ़ जाए। और रुक कर लेते हैं इस वक्त की बड़ी खबर का। कोरोना को लेकर के इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि देश भर में बेकाबू हुआ कोरोना। कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। देश में रिकॉर्ड 2,59,170 नए मामले सामने आए हैं। लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। 1761 कोरोना मरीजों की मौत भी हो गई है। लगातार मरीजों में इजाफा हो रहा है।
और अब तक 1,53,00,000 से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। देश भर में कोरोना बेकाबू होता हुआ नजर आ रहा है, लोगों में खौफ दिख रहा है एक बार फिर से और 2,59,170 नए मामले सामने आए हैं, जबकि अगर मृत्युओं की बात की जाए तो 1761 कोरोना मरीजों की मौत हो गई है और अब तक 1,53,21,089 संक्रमित सामने आ चुके हैं मामले। तो लगातार जिस तरीके से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, देश के अलग अलग राज्यों में तमाम सारी जो राज्य सरकारें हैं वो अपने अपने अलग तरीके से फैसले ले रही हैं। कहीं मिनी लॉकडाउन लगाया जा रहा है तो कहीं नाइट कर्फ्यू लगाया जा रहा है। लोगों में खौफ दिख रहा है और लोगों के साथ ही ये सरकारों के लिए, राज्य सरकारों के लिए बड़ी मुश्किल का सबब बनता जा रहा है कोरोना के बढ़ते हुए मामले सामने आ रहे हैं वो बेहद।
कोरोना का तो नाम ऐसे ही मरने के लिए चलें, क्या कर सकते हैं। जब खाएँ यहाँ बस से आए, बस का किराया 3500 रुपये हो गया, इतना चार्ज है तो क्या कर सकते हैं।
तो यहाँ तक कैसे पहुँचे?
जितना मिलता नहीं उसे किराया दे दो, खाने के लिए कुछ बचा ही नहीं तो खाएंगे क्या।
जाना कहाँ है?
जाना तो हमें इधर फतेहपुर है, फतेहपुर ज़िला।
सर कैसे आए?
सर मैंने तो बस से आया, बस से आया हूँ, बस से।
जाना कहाँ है? जाना कहाँ है?
जाना तो यहाँ बहराइच जाना है।
अच्छा, क्या वजह हुई यहाँ आ गए?
हाँ, घर द्वार आए हैं।
घर जा रहे घर? क्यों?
घर पे सब आप अपने फैमिली साथ रहेंगे, अच्छा रहेगा। लॉकडाउन लगने वाला है फिलहाल, अपने फैमिली साथ रहेंगे तो और भी अच्छी बात है। बाहर पड़े थे अकेले,
तो यहाँ पे गाड़ी वाड़ी नहीं मिल पा रहा अभी?
अब आए पहुँचे, यहाँ पे कोई साधन नहीं दिख रही है। बस स्टैंड पे गए, वहाँ पे कोई सुनाई नहीं दे रहा है।
तो वहीं उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमण से बिगड़े हालातों पर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखा है। उन्होंने कहा है कि मरीज यहां भयावह स्थिति का सामना कर रहे हैं। मरीजों को अस्पताल में भर्ती के लिए लंबा इंतजार करना पड़ रहा है और उनके परिजन एक जगह से दूसरी जगह भागदौड़ कर रहे हैं। इस व्यवस्था के चलते कई लोगों की जान भी चली गई है। पत्र में प्रियंका गांधी ने कहा कि कोविड मरीजों को अस्पताल में दाखिले के लिए सीएमओ की अनुमति की आवश्यकता पड़ रही है, इसे तत्काल खत्म किया जाना चाहिए। और वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने CM Yogi Aditiyanath को लिखे पत्र में उत्तर प्रदेश में कोरोना के बढ़ते संक्रमण से फैली अव्यवस्था की जानकारी देते हुए कहा कि ऑक्सीजन सिलेंडर के मामले में मरीजों को परेशानी आ रही है। ऑक्सीजन प्लांट और ऑक्सीजन फिलिंग केंद्रों पर बिना डीएम की अनुमति के किसी को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। इसको लेकर लखनऊ के तालकटोरा औद्योगिक इलाके में ऑक्सीजन फैक्ट्री के बाहर एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना भी घट गई है, जब सिलेंडर के लिए लाइन में लगे लोग सरकारी अफसरों पर हमलावर हो गए। प्रियंका गांधी ने कहा, इस महाविपत्ति में हम सबको राजनीति से ऊपर उठकर काम करने की जरूरत है। कांग्रेस पार्टी प्रदेश की जनता के साथ एकजुट है और सरकार को हर तरीके से मदद करने के लिए तैयार है।
तो देश में कोरोना की दूसरी लहर काफी घातक साबित हो रही है। हर दिन रिकॉर्ड तोड़ संक्रमण के नए मामले सामने आ रहे हैं और वहीं कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सीबीएसई सहित देश के कई राज्यों के बोर्ड ने 10वीं और 12वीं की परीक्षा या तो स्थगित या कैंसिल कर दी है। इसी कड़ी में अब ICSE board ने भी 10वीं की बोर्ड की परीक्षाएं कैंसिल कर दी हैं। बता दें कि पहले 10वीं के छात्रों की परीक्षा वैकल्पिक रखी गई थी। गौरतलब है कि ICSE की 10वीं की बोर्ड की परीक्षा 4 मई से शुरू होने में थी। बता दें कि इससे पहले ICSE board द्वारा 12वीं की परीक्षा स्थगित की जा चुकी है। बोर्ड ने कहा था कि स्थिति की समीक्षा के बाद 12वीं की परीक्षा की नई तारीखों का ऐलान किया जाएगा और जानकारी के मुताबिक जून में परीक्षा की नई तारीखों का ऐलान किया जा सकता है। और आइए अब आपको सीधे उत्तर प्रदेश लिए चलते हैं, जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कोरोना को मद्देनजर रखते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए चर्चा कर रहे हैं। तो कोविड-19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री लगातार सक्रिय भूमिका में नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि जिस तरीके से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद कोविड पॉजिटिव हैं, लेकिन वो अधिकारियों के साथ लगातार बैठक का सिलसिला जारी रखे हैं। वहीं यूपी के बांदा जेल में बंद बाहुबली विधायक मुख्तार अंसारी की मुसीबत बढ़ती जा रही है। मुख्तार अंसारी को जिस एम्बुलेंस में मोहाली कोर्ट में पेश किया गया था, उस मामले में पुलिस ने कार्रवाई की है। बाराबंकी पुलिस ने मऊ के श्याम संजीवनी हॉस्पिटल के संचालिका अलका राय और SN राय को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल जब मुख्तार अंसारी पंजाब की रोपड़ जेल में बंद था, तब उसे मोहाली कोर्ट में पेश किया गया था। मुख्तार यूपी के बाराबंकी की नंबर प्लेट लगी एम्बुलेंस से मोहाली कोर्ट पहुंचा था और इसके बाद जब पुलिस ने जांच की तो पाया कि इस एम्बुलेंस का फर्जी दस्तावेजों के आधार पर रजिस्ट्रेशन कराया गया है। इसके बाद बाराबंकी की नगर कोतवाली में एम्बुलेंस को लेकर मुकदमा दर्ज किया गया है, जिसमें मुख्तार अंसारी को पुलिस ने साजिश और जालसाजी का आरोपी बनाया गया। इसके साथ ही IPC की धारा 120 बी भी लगाई गई है। एम्बुलेंस केस में मऊ के श्याम संजीवनी हॉस्पिटल के संचालिका डॉक्टर अलका राय का नाम भी सामने आया। डॉक्टर अलका राय के बयान को आधार बनाकर बाराबंकी पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया और इस मामले में एक आरोपी राजनाथ यादव पुत्र फुलेश्वर यादव निवासी अहिरौली थाना सराय लखनसी जनपद मऊ को बाराबंकी पुलिस ने गिरफ्तार किया। राजनाथ यादव पर आरोप है कि उसी ने एम्बुलेंस को लेकर डॉक्टर अलका राय पर दबाव बनाया था।
और छत्तीसगढ़ से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। आपको बता दें कि नक्सलियों और जवानों के बीच मुठभेड़ हुई है, सुरक्षा बलों के बीच और नक्सलियों के बीच ये मुठभेड़ हुई है, जिसमें दंतेवाड़ा के मलंगीर एरिया में ये मुठभेड़ हुई है और एक नक्सली मार गिराया गया है। 5 लाख का इनामी माओवादी मुठभेड़ में ढेर हो गया है। आपको बता दें कि जिस तरीके से 15 से अधिक आपराधिक मुकदमे इस नक्सली पर दर्ज थे, उसे आज जवानों ने मार गिराया, मुठभेड़ में ढेर कर दिया है। छत्तीसगढ़ नक्सलियों के साथ सुरक्षा बलों की ये मुठभेड़ है। आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी खबर छत्तीसगढ़ से आ रही है। दंतेवाड़ा के मलांगीर में ये मुठभेड़ हुई है, जहां पर जवानों ने एक नक्सली को ढेर कर दिया है। 5 लाख का इनामी था ये माओवादी जो मुठभेड़ में ढेर हुआ है। 15 से अधिक आपराधिक मुकदमे इस नक्सली पर दर्ज थे। तो छत्तीसगढ़ से इस वक्त की बड़ी खबर। महाराष्ट्र में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और राज्य सरकार ने यहां लॉकडाउन जैसे प्रतिबंध लगा दिए हैं। मुंबई में धार्मिक स्थानों को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है। मुंबा देवी मंदिर के बाहर भक्तों को पूजा अर्चना करते देखा गया। वर्तमान में मुंबई में कोरोना वायरस के 85,321 सक्रिय मामले हैं और संक्रमितों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। महाराष्ट्र सरकार ने कुछ इलाकों में 1 मई तक धारा 144 भी लागू कर रखी है। तो उधर उत्तराखंड के हरिद्वार में भी कोरोना का कहर लगातार जारी है। हरिद्वार में जूना निरंजनी समेत 4 अखाड़े के 11 संत कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं जिले में कोरोना का कहर थमने का है कि नाम नहीं ले रहा है। और दूसरी ओर दूधाधारी स्थिति बाबा बर्फानी कोविड अस्पताल में भर्ती 70 वर्षीय निरंजन प्रसाद की मौत हो गई। अखाड़ों के 11 संत समेत जिले में सोमवार को 677 व्यक्तियों की रिपोर्ट निगेटिव आई है और बताया जा रहा है कि 11 संतों में 3 जूना अखाड़ा, निरंजनो अखाड़ा, आनंद अखाड़ा और उदासीन अखाड़ा के एक एक संत भी शामिल हैं।
बहुत सारे संत भी बैरागी कैंप से भी जा रहे हैं, वापस जा रहे हैं, उन्होंने अपना सामान भी समेट लिया है। ऐसे में कैसे शाही स्नान होगा?
शाही स्नान खूब बढ़िया से होगा, धूमधाम से होगा, दिव्य और भव्य होगा। यह जो अखाड़े अपना देवता विसर्जन कर चुके हैं, वो लोग पहले से स्नान कर चुके हैं। और सन्यासी जो का अखाड़े हैं उनका स्नान बाकी नहीं है, वो कर चुके तो अपना वो देवता विसर्जन कर दिए। इसको प्रचार ही नहीं करना चाहिए था कि विसर्जन कर दिए, क्या कर दिए। ये 13 अखाड़े के मेला प्रशासन जब चाहेगा तब विसर्जन होगा, जब चाहेगा तब खुलेगा मेला प्रशासन।
फिलहाल यहां रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन हाजिर होते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है और रुख कर लेते हैं अगली खबर का। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में मुगलपुरा थाना क्षेत्र के बरवाला में कूड़े के ढेर में भयंकर आग लग गई। आग ने देखते ही देखते भयंकर रूप ले लिया। जानकारी के मुताबिक कूड़े के ढेर में खड़ी ट्रॉली में भी भयंकर आग लग गई। बता दें कि इस घटना की जानकारी राहगीर ने पुलिस को दी और जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और आग बुझाने के प्रयास में लग गई। लेकिन आग इतनी भयंकर थी कि पुलिस ने घटना की जानकारी आनन फानन में फायर ब्रिगेड की टीम को दी। जानकारी मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंच गई और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया।
यहाँ मेरा कारखाना है, इधर सामने मैं कारखाने से आ रहा था।
कहाँ पे? कौन सी जगह है जहाँ पे ये आग लगी है?
ये बरबलान का इलाका है, पप्पू वेल्डर का टीला।
अच्छा।
यहाँ पे हम सब निकल के जा रहे थे तो यहाँ देखा कि नगर निगम की गाड़ी में आग लगी हुई है, इसलिए हमने चौकी में जाके इत्तला करी।
अच्छा,
तो
कितनी देर से लगभग ये आग जल रही है?
लगभग ये 10-15 मिनट हो गए, इस 10-15 मिनट से आग लगी हुई है यहाँ।
आपने इस किसको इत्तला किया?
हम चौकी में गए थे, चौकी में ये सर जी थे, उनसे बता के आए, वो साथ में आए थे, उन्होंने देख के फिर आप लोगों को फ़ोन किया।
रुक कर लेते हैं इस वक्त की बड़ी खबर का। आपको बता दें कि लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं और चुनाव आयोग पर भी कोरोना की मार देखने को मिली है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि कोरोना संक्रमित हुए चुनाव अधिकारी। लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। चुनाव है कि थमने का नाम नहीं ले रहा था। अब मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। लगातार मामले बढ़ रहे हैं। चुनाव आयुक्त राजीव कुमार भी कोरोना संक्रमित, तो चुनाव अधिकारी भी अब कोरोना संक्रमित पाए जा रहे हैं। लगातार जिस तरीके से कोरोना की चपेट में लोग आ रहे थे, बीते हफ्ते सुशील चंद्रा ने संभाला था अपना पद। मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। कोरोना का कहर लगातार जारी था, लेकिन चुनाव है कि थमने का नाम नहीं ले रहा था। जहां आम जनमानस इसकी चपेट में थे, यहां तक कि चुनाव को लेकर के तमाम सारी खबरें भी चल रही थी। राजनीतिक दल है कि इस पर राजनीति सियासत कर रहे थे और अब चुनाव आयुक्त भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड को लेकर सोशल मीडिया में तमाम तरह की अफवाहें फैल रही हैं, जिसे लेकर लोगों के मन में टीकाकरण को लेकर संदेह पैदा हो गया है। वहीं टीकाकरण में भारी कमी आई है और संवेदनशील क्षेत्र होने की वजह से स्वास्थ्य महकमा भी फूंक फूंक कर टीकाकरण कर रहा है। उत्तराखंड से बीजापुर नगर पालिका के अध्यक्ष बिनहोर रावतिया, उपाध्यक्ष पुरुषोत्तम सल्लूर और सीएमओ पवन मेरिया ने टीकाकरण के बदले 2 किलो टमाटर ले जाओ के साथ वैक्सीनेशन को बढ़ाने का प्रयास किया है।
कल ऑफिस में बैठ के हम लोगों ने चर्चा किया है। पिछले बार जब लॉकडाउन लगी थी तो हम लोगों ने सूखा राशन और टमाटर वितरण किया, जिसको देखते हुए लोगों का भीड़ उमड़ पड़ा। उसी सोच से हम लोगों ने इस बार भी टीकाकरण के लिए लोग कम निकल रहे थे घरों से। हम सब अध्यक्ष महोदय, मैं, हमारे सीएमओ साहब ने प्लान बनाया कि क्यों ना इस बार टमाटर जो वैक्सीनेशन करने आ रहे हैं उनको प्रोत्साहन के तौर पर दिया जाए। और इसके लिए हम लोगों ने सब्जी मार्केट वाले व्यापारियों से अपील की है। अपील के बाद जायसवाल जी व्यापारी हैं सब्जी के, उन्होंने नगर पालिका को।
खबर उत्तर प्रदेश से है, जहां मुरादाबाद जिले के रेलवे स्टेशन में सैनिटाइजेशन का काम किया जा रहा है। स्टेशन के अधीक्षक ने बताया कि जो यात्री बाहर से आ रहे हैं उनका RT-PCR test भी किया जा रहा है। सामाजिक दूरी के लिए जो गोले बनाए गए थे उसे पर फिर से पेंट किया गया है, तो वहीं सैनिटाइजेशन के लिए हेल्थ की टीम भी लगी हुई है।
जैसा जिला प्रशासन के आदेश हैं, रेलवेज के आदेश हैं, रेलवे ऑफिसर्स के आदेश हैं, जो पैसेंजर्स बाहर से आ रहे हैं उनका RT-PCR test कराया जा रहा है। सोशल डिस्टेंस मुरादाबाद से जाने वाले हैं उनका रास्ता अलग है, वहाँ पे प्रॉपर सर्कल्स जो डिम पड़ गए थे सोशल डिस्टेंसिंग के लिए बनाए गए थे गोल घेरे, उनको दोबारा से रिपेंट करा दिया गया है। जो पैसेंजर बाहर से मुरादाबाद आ रहे हैं उनके जाने के लिए एग्जिट पॉइंट अलग है, वहाँ पे भी प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग के सर्कल्स बनाए हुए हैं, उनको भी दोबारा से रिपेंट करा दिया गया है। जो उसके अलावा जो प्रॉपर सैनिटाइजेशन है, तो जो हमारी हेल्थ की टीम है, हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम प्रॉपर लगी हुई है। इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट का जो मेंटेनेंस डिपार्टमेंट है वो प्रॉपर लगा हुआ है। किसी भी तरीके से कहीं पे भी कोई कमी ना रह जाए, जिला प्रशासन प्लस रेलवे ऑफिसर्स के जो भी आदेश है उनका प्रॉपर आदेश को फॉलो किया जा रहा है। और कोरोना के लिए बहुत ज़्यादा अवेयर हैं, पूरा स्टाफ अवेयर है, टाइम टू टाइम अनाउंसमेंट करा रहे हैं, टाइम टू टाइम लोगों के मास्क चेक कर रहे हैं, पैसेंजर्स के मास्क चेक कर रहे हैं। उसके लिए पहले पैसेंजर्स को समझाते हैं, अगर नहीं मानते हैं तो उनसे फिर 500 रुपये।
तो कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच टीकाकरण अभियान को आगे बढ़ाते हुए केंद्र सरकार ने सोमवार को कहा कि 1 मई से 18 साल से ज्यादा के उम्र के सभी लोग वैक्सीन लगवा सकेंगे। बता दें कि अब तक टीका लगवाने की आयु सीमा 45 साल थी। वहीं दूसरी तरफ देश भर में कोरोना के मामलों में भारी उछाल के बीच कोविड-19 के खिलाफ औसत दैनिक टीकाकरण में पिछले सप्ताह गिरावट देखने को मिली है। बीते सप्ताह यानी 12 से 18 अप्रैल के दौरान लगभग 28 लाख लोगों को वैक्सीन दी गई।
जबकि 12 से 18 अप्रैल से पहले के सप्ताह में करीब 34.5 लाख लोगों को वैक्सीनेशन हुआ था। हालांकि अधिकारियों और डॉक्टरों ने इसकी एक वजह नवरात्रि भी बताई है। मिली जानकारी के अनुसार सोमवार को रात 8 बजे तक पूरे भारत में लगभग 12.69 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाई गई। और वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार देश भर में अब तक कोविड-19 टीकों की 12.69 करोड़ खुराकें दी जा चुकी हैं। हालांकि वैक्सीनेशन दिए जाने के बाद भी देश में दैनिक कोरोना संक्रमित लोगों के आंकड़े बढ़ते ही जा रहे हैं और यहां तक कि दैनिक मामलों की संख्या ने 2.7 लाख का आंकड़ा पार कर लिया है। इस रफ्तार में फैल रहे संक्रमण ने कई राज्यों को लॉकडाउन और वीकेंड कर्फ्यू लगाने के लिए मजबूर कर दिया है। देश में जहां कोरोना का कहर लगातार जारी है तो वहीं इसे लेकर सियासत भी चरम पर है। लेकिन मध्य प्रदेश में सियासत की हकीकत देखेंगे तो शायद शर्म से पानी पानी हो जाएंगे। जिन्हें जनता चुनती है वो जनता को रिझाने के लिए न जाने क्या क्या करते हैं। जब इसकी हकीकत जानेंगे तो शर्म आ जाएगी कि आप किन लोगों को चुनते हैं। दो तस्वीरें आपको दिखाएंगे। पहला मामला इंदौर का है, जहां एक तरफ ऑक्सीजन की कमी के कारण मरीज परेशान हो रहे थे, लोगों की जान जोखिम में थी। लेकिन जब गुजरात से एक टैंकर शनिवार रात को 30 टन ऑक्सीजन के साथ पहुंचा तो फोटो सेशन चला। घंटों तक अस्पताल में ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं की गई। भाजपा नेताओं ने इस टैंकर के साथ फोटो खिंचवाने के लिए घंटों तक टैंकर को रोक रखा था और वहीं टैंकर को दो जगह पर 2 घंटे तक फोटो सेशन के लिए रोका गया। पहले भाजपा के नगर अध्यक्ष ने फोटो सेशन करवाया और उसके बाद तमाम सारे नेताओं को फोटो सेशन करते हुए देखा गया। और आइए अब आपको सीधे लिए चलते हैं दिल्ली, जहां पर स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन क्या कुछ कह रहे हैं आपको भी सुनाते हैं।
प्रेजेंटेड है। देश में भी कहते हैं 2.5 लाख से ऊपर केस लगातार चल रहे
सर, उनमें से 15,000 से ज़्यादा बेड भरे हुए हैं।
हैं जी। 15,000 से भी ज़्यादा बेड भरे हुए हैं, 15 नहीं 16,000 से भी ज़्यादा, 16,500 बेड भरे हुए
सर, जो ऑक्सीजन बेड बढ़ाए हैं इनकी अब संख्या क्या है और कब तक ये ऑपरेशनल हो जाएंगे? क्या सारे ऑपरेशनल हो गए? 6,000 की बात हो रही थी।
नहीं, 18,900 बेड ऑपरेशनल ही हैं सर।
जो ऑक्सीजन बेड थे, जो ऑक्सीजन बेड।
और बाकी जैसे कॉमनवेल्थ विलेज है और वो है, वो स्टार्ट कल शाम से हुआ है, और भी सेंटर स्टार्ट हो रहे हैं और सभी हॉस्पिटल्स जो जो हमारे थे उनको भी स्ट्रेच करके फर्दर बेड बढ़ा रहे हैं, तो उसमें 1-2 दिन के अंदर काफ़ी बेड और ऐड हो जाएंगे।
सर, अभी हम सेंटर्स की बात करें, अगर गिनना चाहें कितने सेंटर्स हैं और यहाँ कितने कितने बेड्स हैं? और
मोबाइल देना मैं सारे गिनवा देता हूँ जी।
जी।
दिल्ली के अंदर एज ऑन टुडे 18,923 बेड हैं, जिसमें से 16,461 बेड ऑक्यूपाइड हैं और 2,462 बेड अवेलेबल हैं। आपको इसके अंदर दिल्ली कोरोना ऐप में जा सकते हैं, देख सकते हैं, उसी में देख के मैं आपको बता रहा हूँ, लाइव है ये लगभग। LNJP में 1500 बेड है, GTB में 900 हैं, एम्स झज्जर में 573 हैं, राजीव गांधी में 500 हैं, बुराड़ी में 320 हैं। इस तरह बड़ी लंबी लिस्ट है ये, कम से कम
सर
नहीं सर, नहीं सर,
150।
वो मेकशिफ्ट वाला जो ऑक्सीजन बेड जो नए बनाए हैं वो ये उनमें जाना स्वामी हो गया।
मैं कह रहा हूँ सर मेक शिफ्ट वाला कह रहा हूँ सर, जैसे CWG हो गया आपका, सरकारी स्कूल हो गया आपका, यमुना हो गया, मैं इनकी बात कर रहा हूँ।
जम्मू कश्मीर के शोपियों में सोमवार को सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ हुई है, जिसमें 2 आतंकवादी मारे गए हैं। पुलिस ने यह जानकारी दी है। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि सुरक्षा बलों ने आतंकवादियों की मौजूदगी की सूचना मिलने पर जिले के जीपोरा इलाके में तलाश और घेराबंदी अभियान चलाया था। उन्होंने बताया कि आतंकवादियों ने सुरक्षा बलों पर गोलियां चलाई और जवानों ने इसका जवाब भी दिया, जिसके बाद मुठभेड़ शुरू हो गई। अधिकारी ने बताया कि मुठभेड़ में 2 अज्ञात आतंकवादी मारे गए हैं। वहीं जम्मू कश्मीर पुलिस ने हंदवाड़ा में ड्रग्स की एक और खेप जब्त की है, जबकि गाड़ी की तलाशी के दौरान पुलिस को एक पैकेट मिला है, जिसमें से करीब 1 किलो की हीरोइन बरामद हुई है और इस हीरोइन की कीमत करीब 5 करोड़ बताई जा रही है। इस मामले में 2 लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। पकड़े गए लोगों में इसी इलाके के एक गांव के सरपंच का पति भी शामिल है। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। इस बुलेटिन में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए ANB news के साथ।